बस अब मैं गुजारिश करने जा रहा हूं, हमारे बीच एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान अली जनाब विधायक जी नागेंद्र सिंह मुन्ना यादव जी मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएं। ऐसा हुक्म है अली जनाब तबारक हुसैन इदरीसी साहब का कि चंद लफ्ज़ चंद जुमले इन समातों के हुजूर अपने ख्यालात पेश कर दें। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएं। आप हज़रात ज़ोरदार तालियां बजाकर इस्तकबाल करें। अली जनाब नागेंद्र सिंह मुन्ना यादव, विधायक समाजवादी पार्टी।
कटरा मेदनी के इस मैदान में इस चुनावी समय में मुशायरे के आयोजक गण, समाजवादी पार्टी के महामं महासचिव भाई जिलानी साहब, मुख्तार राइन भाई और वासिक खान साहब, सभी हमारे तबारक भाई, शोएब भाई, तमाम जो हमारे साथी हैं और सामने उपस्थित बुजुर्गों और नौजवान क्रांतिकारी साथियों तथा इस मुशायरे के माध्यम से गरीबों, कमज़ोरों और जो अन्याय अत्याचार हो रहा है समाज पे, उसको अपने आप अपने ढंग से प्रदर्शित करने वाले सभी सोरा इकराम साहब तथा साथियों, मित्रों, हम लोगों के सामने एक बड़ी संकट का समय है। हम लोगों के महबूब नेता परम आदरणीय श्रद्धेय मुलायम सिंह यादव जी बीते 10 तारीख को इस दुनिया से रुखसत हो गए। आज इस सोहा के माध्यम से हम सबसे पहले उनकी आत्मा के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, अल्लाह से प्रार्थना करते हैं कि वो जहाँ पे भी हों हम लोगों को एक दशा और दिशा देने का काम करते रहेंगे। साथियों, जो भी आया है इस दुनिया में सबको एक न एक दिन जाना है।
तमाम बड़ी बड़ी शख्सियतें आई और अपने पीछे जाने के बाद जो अपनी सोच, जो विचारधारा थी, उसको छोड़ करके जाने का काम किए हैं। हम लोगों के यहाँ हिंदू समाज में चाहे राम आए, चाहे कृष्ण आए, या तमाम जो पैगंबर आपके यहाँ आए, सारे लोग अपने इस शरीर को रूपी देह को छोड़ करके जा गए हैं। मगर साथियों, उनके जो विचारधारा है, जो सोच है, उसको लेकर के आगे आने वाली जो पीढ़ियां हैं, इनको आगे बढ़ाने का काम करना पड़ता है, तभी जाकर के एक अच्छा स्वस्थ समाज बनता है। मित्रों, चुनाव का समय आ गया है और हमारी लड़ाई जो है वो इस देश पे जो काबिज ताकतें हैं, जो झूठ और फरेब के बल पर इस देश और प्रदेश की कुर्सियों पर पहुंचने का काम किया है और इस देश के भोले भाले लोगों को गुमराह करके, झूठी बात बोल करके, सब्ज बाग दिखा करके इस देश की कुर्सियों पर बैठने का काम किया है। इनका इतिहास भी आप लोग जानते हैं मित्रों। ये झूठ और फरेब के बल पर बैठे हैं और ये इस देश के गरीब और कमजोरों को, जो भूखे हैं, नंगे हैं, लाचार हैं, उनको उसी गुर्बती के जीवन में जीने के लिए मजबूर करना चाहते हैं। तभी तो आपने देखा होगा कि आज आठ साल से केंद्र और प्रदेश की सरकारों में जो बैठे हैं, एक भी गरीब आदमी के हित में कोई अन्याय, कोई काम नहीं करने का काम किया है। हम लोग दूसरी तरफ समाजवादी सोच के लोग, समाजवादी विचारधारा के लोग, महात्मा महात्मा गांधी, डॉक्टर लोहिया, अच्युत पटवर्धन और आसफ अली, सरदार पटेल, डॉक्टर अंबेडकर, मौलाना अबुल कलाम आजाद जैसे लोगों ने जो रास्ता दिखाया था, उनके सपनों का भारत बनाना चाहते हैं। मगर दुर्भाग्य है मित्रों, आजादी की लड़ाई के समय में भी जो लोग अंग्रेजों से मिलकर के इस देश को गुलाम बनाए रखना चाहते थे और इस देश के कमजोर और गरीबों पर अन्याय अत्याचार करने का काम करते थे, आज इस देश की कुर्सियों पर काबिज हैं। और आप देख रहे होंगे आज हमारे देश के नौजवानों पर बेरोजगारी का इतना बड़ा आलम है, उनको रोजगार नहीं मिल रहा है। किसान परेशान है सांड और गायों से, व्यापारी परेशान है महंगाई से, भ्रष्टाचार से, आतंक से। इन सब चीजों को आने वाले समय में हमको आपको भी समझना पड़ेगा। मैं निवेदन करूंगा, जो भी शोरा इकराम है इनका, इनसे भी निवेदन करना चाहता हूं कि जो देश की दशा और दशा है उसको भी वर्णित करने का काम आप लोग इन समाज के लाभ करने का काम करिए। क्योंकि लेखकों और कवियों का, मुशायरे के लोगों का आज़ादी की लड़ाई में भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। जब जब जरूरत पड़ी है इस देश को अपनी kavita के माध्यम से, अपनी लेखनी के माध्यम से इस देश के गरीबों को, कमजोरों को जागृत करने का काम हमारे तमाम शोरा इकराम और लेखक और कवियों ने उसको अपने समय से समाज में प्रदर्शित करने का काम किया था। मैं निवेदन के साथ कहना चाहता हूं, हमारे सामने जो उपस्थित लोग हैं, आने वाले समय की जो चुनौतियां हैं उसको स्वीकार करने की जरूरत है। भाई मुख्तार साहब यहाँ से टाउन एरिया का चुनाव लड़ना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है, मगर साथियों एक निवेदन के साथ कहना चाहता हूं कि आने वाले समय में इस चुनौती को स्वीकार करिएगा और समाजवादी पार्टी से जिसको भी टिकट हो जाए उसको चुनाव जिताने का काम करिएगा मित्रों, वरना जो हालात हैं, भाई जकी साहब बैठे हैं, आपकी Pratapgarh सिटी टाउन एरिया हमेशा वहां से आपके अल्पसंख्यक समाज के लोग होते थे, मगर दुर्भाग्य उदाहरण आपके सामने बराबर में पड़ा हुआ है। आज तक तमाम लोग चुनाव लड़ने का काम कर रहे हैं, मगर मुसलमान समाज का आदमी वहां से चुनाव नहीं जीत पा रहा है। इस बात को ध्यान रखने की जरूरत है मित्रों, क्योंकि लड़ाई जो है हमारी आरएसएस जैसे सांप्रदायिक संगठन से है। जब हम आप सो जाते हैं तो जग करके ऐसी नीति बनाते हैं, उनके पास कोई काम नहीं है, वो हिंदू मुसलमान के नाम पर लड़ाने का काम करते हैं, और जब सत्ता और सरकार में आते हैं तो गरीबों और कमजोरों के ऊपर जुल्म और जाति करने का काम करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं मित्रों, भारत के देश का संविधान खतरे में है, हमारी आजादी खतरे में है। आजादी अगर संविधान हमारा नहीं खतरे में होता तो आज जो हालात हो रही है, किसी का घर गिरा दिया जा रहा है, बुलडोजर पहुंच करके गिरा दे रहा है। कुर्की और जब्ती करने का अधिकार तो है मित्रों, किसी को 302 में सजा दी जा सकती है, उसको फांसी की सजा दी जा सकती है, मगर जो अपराध किया होता है उसी को सजा दी जाती है। उसके घर और परिवार के लोगों को सजा देने का कोई हमारे संविधान में कानून नहीं है।
हमारा घर, हमारे घर में माँ बाप रहते हैं, भाई बहन रहते हैं, और कहीं से किसी का अपराध हुआ तो उसके घर को गिराने का अधिकार कहीं नहीं मित्रों। मगर हमारे संविधान को रौंदा जा रहा है, हमारी कानून को रौंदा जा रहा है। हमारे महबूब नेता आली जनाब आजम साहब के साथ जो अन्याय हो रहा है वो किसी से छिपा नहीं है। दस बार के विधायक, दो बार सांसद, नेता प्रतिपक्ष, चार बार मिनिस्टर, उनके राजनीतिक जीवन पर, करियर पर प्रश्न चिन्ह लगाने का काम किया जा रहा है। अखिलेश यादव को चुनाव आयोग से नोटिस दी जा रही है और जब सवाल उठाकर खड़ा किया जाता है कि चुनाव आयोग जो है मनमानी कर रहा है, मुसलमान और यादवों के नाम काटे जा रहे हैं, तो उनको नोटिस पकड़ा दी जा रही है। तो ऐसे समय में चुनौतियां बहुत हैं मित्रों, बातें बहुत करनी है थी बहुत, मगर मैं जानता हूं आप लोग यहाँ mushaira सुनना चाहते हैं। मैं इसी के साथ सभी साथियों का, जिन लोगों ने मुशायरे का आयोजन किया है, उनके कन्वीनर साहब को और उनकी कमेटी को अपनी तरफ से बना बधाई देता हूं और आने वाली चुनौतियों को अपने सम्मानित बुजुर्गों और नौजवानों से इस निवेदन के साथ कि उसको आने वाली समय की चुनौतियों को स्वीकार करने का काम करिएगा, नहीं तो ये देश जिसको सपना सजोया था हमारे महापुरुषों ने, वो देश और प्रदेश बचने की स्थिति में नहीं होगा। इसी आशा और विश्वास के साथ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय समाजवाद।